नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की इंताविन 150 टाबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है इंताविन 150 टाबलेट को कैसे लेना चाहिए और इंताविन टाबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे की इंताविन टाबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए इंताविन टाबलेट एक अंटी फंगल दवा है इंताविन टाबलेट का उप्योग फंगल इंफेक्शन और यीस्ट इंफेक्शन होने पर किया जाता है इस्चार्ज होना आदी लक्षन महिलाओं की वजायना में फंगल इंफेक्शन होने पर हो सकते हैं इसके अलावा तवचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर भी डॉक्टर इंटाविन टाबलेट को लेने की सला दे सकते हैं वचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर तवचा मे लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजरी और तवचा में जख्म आदी लक्षण दिखाई देने लगते हैं। Fundal Infection नाखुनों मुह और जांगों में भी हो सकता है। Fundal Infection शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Intavin Tablet की वज़ा से कोई Side Effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Intavin Tablet की वज़ा से कुछ Side Effects हो सकते हैं। जैसे पेट दर्ध होना, सिरदर्ध होना, घूप का कम होना, दस्त होना, उल्ती आना और उल्ती आने का मन होना आदी Side Effects Intavin Tablet की वज़ा से हो सकते हैं। इसके अलावा Intavin Tablet की वज़ा से कुछ पसेंट व्यक्तियों में जोडों में दर्ध होना, हैर फोल, लिवर में सूजन होना और तवचा पर रैशेज भी हो सकते हैं। ज्यादा लंबे समय तक Intavin Tablet को लेने से लिवर डैमेज भी हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की Intavin Tablet को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। Intavin Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। बहिनाओं की वजाइना में फंगल इंफेक्शन को ठीक करने के लिए डॉक्तर Intavin 150 Mg Tablet को सब्ता में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं। वचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर Intavin Tablet की डोज इससे अधिक हो सकती है। Intavin Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको Intavin Tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि Intavin Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। अगर आपको किड्नी या लिवर की कोई समस्या है, तो आपको इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि Intavin Tablet किड्नी और लिवर की समस्याओं को ज्यादा गंभीर बना सकती है। प्रेग्मेंट महिलाओं के लिए Intavin Tablet का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है। अभी इसके बारे में परियाप्ट डेटा अवेलेबल नहीं है कि Intavin Tablet स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादातर डॉक्तर स्तनपान करा रही महिलाओं को Intavin Tablet को न लेने की ही सलाह देते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका Intavin Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं।